कि तेस्टी हेल्दी काले चने चुब बनाना आसान है कठि नहीं सच बता रहे हूं और अगर ठंडी ठंडी सुबह यह काले चने की चाट वाला नाश्टा मिल जाए गर्मा गर्म चाय के साथ तो मज़ा ही आ जाए हेल्दी भी और टेस्टी भी घर वाले फटा-फट यह बोल और आपसे कहेंगे next बीट जरूर बनाना फिर से क्योंकि इतने वर इतने टेस्टी कॉन मिस्थ करेगा रैस्टें चलिए बनाते हैं यह में टेस्टी काले चने चने बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है यह बहुत ही अच्छा option है आपका breakfast, lunch, dinner किसी भी time इसको आप बहुत ही जल्दी बनके तयार हो जाएंगे आपको अंतर समझ में आगया होगा आपको भीगोते ही होगे तो चलिए इसको बनाते हैं बहुत ही इज़ी बनके तयार हो जाएंगे आप एक कुकर लीजे जिसमें लगपक दो छोटे चमश ऑल डाली है मैं सरसो का तेल डाल लए हो जो भी तेल आप खाते हो वह तेल आप डाल सकते दो छोटे चमश हमें डाला हो तेल को अच्छे से गरम होने देंगे अच्छे से गरम हो चुका है इसमें हम डालेंगे आदा च चुटकी हींग डालना बहुत ज़रूरी है चने छोले में हींग जरूर डालना चीए चार हरी मिर्च कटीवी हरी मिर्च कम ज्याजाश कर सकते हो अच्छे भूल लेंगे जीरा में तयार है अब डालते हैं लगबस एक छोटा चमच खल्दी को भी हल्का सब भूलेंगे इसके बाद पानी हटा की चने अने लिए है इसको आप अच्छे से लिए जिसके जो तेल है जो चौक में तणका बनाया है वह हमारे चनूं में अच्छे से मिल जाए अबस हमें बहुत ही डेसिक पसालेश में आड़ करने है जिसमें एक छोटा चमच धनिया पॉडर आधा चोटा चमच लाल मेश पॉडर इसी समें आड़ करिए आधा चोटा चमच जरम मसाला और ताथ में टेस्ट के कोड़िंग नमस जित्तर भी आप नमस पुसन करते कर दो को हुड़ी करो हुड़ अब हमें थे पानी है आग पानी के मेजर्मेंटलिके अगर आप दो कब चनि ले रहे हैं तो आप यह पॉड़ कुल पानी है करेंगे मतलब एक अपप चनों में ढустить कर पानी याट करेंगे आप कुछ दूचरों के पानी ज्यादा हो जाएगा ज्यादा नहीं होगा क्योंकि इस पानी का भी हमीं स्तमाल करना सुखी चने बनाएंगे तो फ्लेम को लो पकने दीजीए लो फ्लेम पे इंचनों को चने पक चुके ते स्टीम निकल चुकी है तो चलिए देखते हैं कि हमारी ये चने गले है की नहीं गले है तो देखिए कितने आसानी से हमारे चने पक चुके ये पानी जो है इसलिक घबराईए नहीं यही तो स्वाध है इसका कैसे क्या बताती हूँ हाई फ्लेम पे पानी को हमें सुखाना है लगाता चलाते रहेगा बीश बीश में ऐसा ना हो कि आप छोड़ते और बाद में हमारे चनने जल जाए इसका साफधानी पूरबक काम करता है पानी पूरा रिड्यूस हो चुका और देखा आपने चनों का टेक्शर बिल्कुर चेंज हो गया है जैसा लग रहा है कि लिटपुटा मसाला हमारे चनों पे लगा हुआ यही तो इसका टेस्ट है थोड़ा सा प्याज धनिया मिर्चा अद्रक काट के रख लिए क्योंकि बढ महीन कटी हुई अद्रक महीन कटी हुई धनिया और साथ में कुछ सुखे मसाले जिसमें कुटी हुई काली मिर्च थोड़ा सा सट मसाला उपर से स्प्रिंगल करेंगे जिस से हमारे चनों में जोय उपर से हमने हमें सालट टइप कर डाला है उसमें भी flavor और टेस्क एकॉरड लेमन जूस एट करिए जितना खटा पसंद करते हैं और आपकी ये चना चाट बिलकुल तैयार है घर्मा गरम चाय के साथ इस थंडी में इसको इंजॉय करिए हेल्दी टेस्टी चने कैसे लगे आप भी बताईएगा कमेंट बाक्स में जरूर लिखिएगा